नमस्कार, आप देख रहे हैं DB Live. नजर डालते हैं जगत की बड़ी खबरों पर। EPFO के आठ दशमलव आठ प्रतिशत की सिफारिश पर वित्त मंत्रालय ने आठ दशमलव सात प्रतिशत ब्याज देने का किया फैसला। श्रम मंत्रालय ने ब्याज के रेट को बताया कम। एक्साइज ड्यूटी के खिलाफ दिल्ली सहित देश भर के सर्राफ व्यापारी फिर से हड़ताल पर। हफ्ते में तीन दिन दुकानें बंद करने का किया फैसला। सरकार ने एक्साइज के तहत रजिस्ट्रेशन लेने की आखिरी तारीख को बढ़ाकर किया एक जुलाई। तंबाकू सेक्टर में विदेशी निवेश पर पूरी तरह से पाबंदी लगने के आसार। अगले महीने उद्योग मंत्रालय के प्रस्ताव को मिल सकती है मंजूरी। सिगरेट की मार्केटिंग, ब्रांडिंग और फ्रेंचाइजी पे अभी तक है एफ डी आई की छूट। अच्छे मॉनसून की भविष्यवाणी और नए उत्पादों की पेशकश के मद्देनजर एरीज एग्रो कंपनी को बीस प्रतिशत बिक्री बढ़ने की उम्मीद। भारत के एक लाख निन्यानवे हजार गांव एरीज उत्पादों का करते हैं उपयोग। एशियाई कारोबारों में तेजी, कच्चे तेल का भाव दो रुपए चढ़कर दो हजार नौ सौ साठ रुपए प्रति बैरल। अर्थ जगत में इतना ही। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ है खबरें लगातार।